दोस्तों, एक बार फिर ये सभी डेट्स एक्सटेंड हो गई हैं जिनका डिस्कशन हम इस वीडियो में करेंगे। तो ये आप देख रहे हैं नोटिफिकेशन 14 फरवरी की। इस डे इस सर्कुलर के अंदर जो डेट एक्सटेंड हुई हैं, रिलैक्सेशन मिली है in additional fees in filing forms, तो 15 मार्च 2022 तक एक्सटेंड हो चुकी है। अगर आप फॉर्म फाइल करेंगे for filing e form A O C four, A O C four C F S, A O C four X B R L, A O C four non X B R L, ये सभी हो चुके हैं 15 मार्च 2022 तक। डेट एक्सटेंशन तो हम इन्हें नहीं कहेंगे, लेकिन एडिशनल फ़ीस जो है वो आपकी माफ़ हो जाएगी और 31 मार्च 2022 तक माफ़ हो जाएगी आपकी additional fee M G T seven and M G T seven A की in respect of financial year ended on thirty first March twenty twenty one. During the said period, यानी कि ये जो समय रहेगा आपकी ओनली नॉर्मल फीस जो है आपको पे करनी होगी for filing of aforementioned e form. तो ये सर्कुलर इशू किया जा चुका है। ये जो डेट्स आपकी 15 फरवरी को एंड हो रही थी आपकी ए ओ सी फोर की, A O C four C F S की, A O C four X B R L, non X B R L की, तो वो डेट्स अब फर्दर एक्सटेंड हो चुकी है 15 मार्च 2022 तक। इसके अलावा हमारी जो डेट है, टैक्स ऑडिट की डेट है, वो 15 मार्च 2022 तक एक्सटेंड की गई थी, वो फर्दर एक्सटेंड नहीं हुई है। GST की अगर हम बात करें तो G S T R nine और नाइन सी की जो 28 फरवरी 2022 तक डेट एक्सटेंड हुई थी, वही डेट है। इस सर्कुलर में केवल और केवल जो एम सी ए की डेट्स हैं जो वो एक्सटेंड की गई हैं, उन पर एडिशनल फ़ीस जो है वो माफ़ की गई है। तो टैक्स ऑडिट के लिए आपकी डेट एक्सटेंशन नहीं मिली है, वो 15 मार्च 2022 ही है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि कल ये डेट्स जो हैं वो एंड हो रही थी, इनको फर्दर एक्सटेंशन मिल चुकी है। इसे शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.